गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स वालकम बैक टूर चैनल माई क्यूट होम गार्ण तो फ्रेंड्स आजकल हम वेजिटेबल ग्रो कर रहे हैं कुछ प्लांट है जिनमें हमें बेसिकली कुछ कीटो की समस्य आ रही हैं जो वो कीडे हैं वो हमारे जो प्लांट है उनको डिस्ट्र माई क्यूट होम गार्डन को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि इंपोर्टन नॉटिफिकेशन आपको मिलती रहें तो जैसा कि आप फ्रेंड्स देख सकते हैं कि यह जो इंसेक्ट है यह मेली बग है वाइट कलर का यह देखिए और यह आपक मेरा भिंदी का पूरा फल था इसको पूरी तरह से इसने डिस्ट्रोइड कर दिया है आप देख सकते हैं तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप इनसे निजात कैसे पा सकते हैं और इनसे निजात पाना बहुत ही आसान है तो अगर आप भी इस तरह की समस्याओं का समाध सब्सक्राइब धान ही जो इस विडियो को एंड तक देखिए हैं तो फ्रेंड्स जो सैकिन्ड है किड़ आपको नजर आएगा यह देखिए यह पीले-पीले रंग के कीड़ आपको नजर आएंगे और यह जो है आपकी जो पोधे हैं उनको बहुत ज़्यादा नुक्सान पहुचा रहे हैं ये देखिए इस तरह के कीट आपको बहुत यूजरी नजर आएंगे और बहुत बड़ी कॉइंटिटी में जो हैं आपको नजर आने वाले हैं ये देखिए ये आप देख सकते हैं बहुत सारे हैं और देखिए ये वैसे मेरी तोरी की बेल पे लगे थे पर ये फाइनली आप देख से दिखा देता हूं आपको कि ये जो भिंडी का पोधा है उसको उपर भी आ चुके एज यूजरी ये भिंडी पर नहीं होते हैं पर ये जब जो से निजात पाना हमारे लिए बहुत जरूरी है तो फ्रेंड्स अपने प्लांट को हेल्थी रखने के लिए मैं आज आपको बहुत ही अच्छा शॉलिशन बताने वाला हूं जो हर घर में बहुत ही आसानी से जो है वह मिल जाते हैं और आप अगर इसको स्प्रे कर देते हैं तो यह जितने भी इंसेक्ट है आप सब से इने आपको इन सब से मुक्ति मिल सकती है और यह दुबारा नहीं आएंगे क्योंकि इसकी स्मेल ही ऐसी होती है तो उसके बाद फ्रेंड्स आपको मैं जो थार्ड कीट है जो आपको दिखाने वाला हूं जो आपके पोदों को बहुत ज़्यादा नुक्सान पहुचा रहा है यह देखिए यह आप वाइड कलर का देख रहे हैं यह देखिए पूरे पोदे को जो है वो डिस्ट्रोइड कर र जो करेले का पोदा है इन कीटों की वज़े से वो पूरा डिस्ट्रोइड हो चुका है तो अब तो इसको बचाना बहुत मुश्किल है लेकिन मैं जो प्लांट ठीक ठाक है यह देखिए क्या हालत कर रखिए इन्होंने यह देखिए महला सभी पोदों को बहुत ज़्यादा इन्होंने नुकसान पहुचा रखा है यह देखिए फ्रेंट्स इसकों कि काफ़ी नुकसान हुआ है मेरे पोधों को और यह देखिए कुछ पौधों को तो इतना जादा नुकसान हुआ है कि वो मर चुके यह है ब specific कीटों की वज़े सब्सकराण निजात पाना बहुत जर बढ़ना यह हमारे पूरे पौधे को और हमारे आसपास के रखे जितने भी पौधे उन सब को डिस्ट्रोइड करने वाले हैं तो फ्रेंड्स वीडियो में बने रहे हैं तो मैं आपको बताने वाला हूं कि आप इन सारे इंसेक्ट से कैसे निजात पास सकते हैं तो फ्रेंड्स फाइनली हमें अपना शोलूशन जो है वो तियार करना है इन सभी इंसेक्ट को किल करने के लिए तो यह मेरे पास एक स्प्रे बोटल है और यह स्प्रे बोटल मैंने बहुते नॉर्मली बोरे तो देशी जुगाड़ करके बनाई है सिर्फ यह मुझे 15 रुप में मिलती तो 15 रुपेज में मेरा काम हो गया उसके बाद यह है मेरे पास लिक्विड शॉप और इस लिक्विड शॉप को मैं डालने वाला हूँ इस पानी के अंदर और इस पानी मेरे डालने के बाद मैं इसको अच्छी तरह से मिक्स करने वाला हूँ तो सबसे पहले मैं इस बोटल का धकन लगा देता हूँ और इसको मैं मिक्स करता हूँ तो फ्रेंड जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने इस बोटल के अंदर जो पानी है उसको मिक्स कर दिया है और अब मैं इसके उपर स्प्रे करने वाला हूँ और आपको रिजल्ट भी दिखाने वाला हूँ कि वो कैसे रिमूव होते हैं उनको रिमूव करना बहुत जरूरी है हमारे लिए तो चलो स्प्रे कर तो फ्रेंड दैसा कि आप देख सकते हैं कि वाइट वाले मेली बगत है और मैं इसको कैसे रिमूव करता हूँ यह पूरा पानी इसके पर स्प्रे करना है आपको यह पूरी तरह से रिमूव हो जाएने हैं यहां से और थोड़ी देर के लिए इसको ऐसे करके हम छोड़ने वाले हैं और बिलकुल इसको मला एक तरह से आपको मैं बोलू तो वाश आउट कर देना है सारे जो इन्सेक्टियां को वाश आउट तो क्लोस से लीजिए आप बिलकुल और यह स्प्रे कर देजिए जून पे नहीं भी है वहाँ पर भी स्प्रे कर सकतें свое आा ना कि यह देकिए यह पर भी एक बेठा हहुआ है इसको भी खटाता हूं है ठीक है इनको ऐसे स्प्री करना बहुत जरूर है आप सभी पर कर देजी जहां पर भी आपको यह इंसक्त नजर आ रहे हैं तो ऐसे ही रहने दीजी और उसके बाद इसको लगातार आपको दो या तीन दीन तक स्प्रे करना है इन सब को वाश आउट कर देना है तो फ्रेंट जो यह यहलो वाले थे इनको भी मुझे रिमूव करना है तो मुझे वाश आउट करना पड़ेगा यह देखिए मैंने वाश आउट कर रहा हूँ यह मैंने सारे पे स्प्रे कर दिया है और जैसे आप इनको थोड़ा प्रेशर से डालेंगे तो आप देख सकते हैं कि यह जो इंसेक्ट हैं आपके हटने शुरू हो जाएंगे यह देखिए सभी इंसेक्ट जो हट गए है तो थोड़ा प्रेशर से आप इसको डालिए जब तक हटे ना जब तक हटे ना आप इसको प्रेस करते रही है तो आप जैसा कि देख सकते हैं सभी इसके उपर से हट चुके हों जो नहीं हटे हैं उनके लिए आप हाथ का यूज कर सकते हैं बाद में आप इनको जो है वो वाश कर लीजेगा अपने हाथों को तो ऐसे जब बहुत ज़्यादा हो जाए तो हाथ से भी आप इनको हटा लीजे क्योंकि अभी इस पर लिक् करता हूं तो फेंट जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने लिक्विड शॉप का यूज करके इन सभी जो भी हमारे इंसेक्ट थे जो किट थे उन सभी को वाश आउट कर दिया है और आप देख सकते हैं कि सभी जो है वो रिमूब हो चुके हैं मेरे प्रांट के उपर से आप सभी इंसेक्ट जो है वो मैंने उनको लिक्विड शॉप की हल से आप देख सकते हैं कि मैंने वाश आउट कर दिया है उनको यह देख लीजे आप यहां पर बहुत सारे इंसेक्ट थे पत्तों के पीछे भी इंसेक्ट दे देखिए एकदम क्लीन हो चुका है यह यह एकदम क और पीचे से मैंने सबस्कुन नटको उते कर दिया है आप सकते हैं यह देखिए फ्रेंड्स सभी को वाश ओट कर दिया गया है लिक्विड शॉट की हल्ट से तो फ्रेंड्स अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए कमेंट कीजिए शेयर कीजिए और हमारे चैनल माई कुट होम गार्डन को सब्सक्राइब कीजिए औ और अगर आपका इंसेक से लेटिड कोई भी कोश्चन है तो आप हमें कमेंट में कमेंट करके पोस्ट सकते हैं थैंक्स वर वाचिंग माई वीडियो